हेई व्रीवान वेल्कम बैक टू मैं चैनल लाइन कैसे हो आप आई होप आप लोग अच्छ होंगे आज में आपके साथ रिवीश शेयर करने होले अगर आप फॉस्ट ट्राइब कर रहे हो तो पॉस्ट से ट्राइब कर सकते हो अंडेड एमिल का प्राइज और फॉस्ट इसके मिल चाहती है बात करें यह सैंपू क्या दावा करता है तो यह सैंपू बालों को पोश्टन देता है बालों में साइन लाता है हेरफल को कंट्रोल करता है डैंडरोफ को खत्म करता है बालों को हेल्दी बनाता है तो यह सब है क्लेम तो गाईज यह तो है क्लेम और अब मैं बताऊंगे अपना एक्सपरियंस कैसा रहे सैंपू को खो लेके तो गाईज यह सैंपू दावा करता ये हर्बल सैंपू होने का तो इसमें हर्बल इंग्रेंट के साथ कुछ कैमिकल का भी यूज़ किया गया है इसमें मेन की इंग्रेंट है तूजा, जवारेंडी, कैलनूला ये तीन हुई इंग्रेंट काफी अच्छे हमारे हैर के लिए हैर को शाइनी और हेल्डी, लॉंग, स्ट्रॉंग बनाने में हेल्प करता है, आप हफ़ते में दो से तिन बार यूज़ कर सकते हैं ये लुकिट फॉर्म में आता है, थोड़ा सा ही सैंपू आपको लेना, काफी अच्छा जाग गई निकल जाता है और काफी अच्छा लैदर फॉर्म करता है इसको आप दो से तिन मिनिर तक आपको ये बालों में मसाज करना है उसके बाद धो लेना है तो गाइस बात करें इसके रिजल्ट की तो क्या रहा मेरा अपना परसनल एक्सपिरियंस तो ये सैंपू को लेके तो गाइस सबसे पहले अब मेरे बाल ड्राइ होगे मेरे बालों को ड्राइ कर दिया जिक लोगका बाल ऊईली रहता है ये सैंपू बेस्ट हो लेकिन मेरे बालों के लिए नहीं है तो ये बाल बहुत जादा रुफ हो गायी hair fall में भी कोई control बिल्कुल भी नहीं है और dandruff जरूर क्लीन होता है और कुछ ज्यादा benefit नहीं है ना strong दिखते हैं ना shiny आते हैं बाल में कुछ भी नहीं मेरा एकदम बैड experience रहा ये sample को लेके तो अगर आप पर try भी करना चाहते हो तो बहुत छोटो सा pack से आपको try करना उसके बाद comment करके जरूर लिखना आपके उपर कैसा रहा अच्छा बूरा कुछ भी हो आप comment जरूर करना एक comment से औरों को भी help मिल सकती है तो guys यही थी मेरे आज की review I hope आपको मेरे वीचे कुछ help मिल अच्छी लाइक तो प्लीज लाइक से रो मैंने चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और फ्रेदों फैमिली को साथ जरूर शेयर कीजिएगा तो फिर में तरह नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बावाई टेक केर